आप देख रहे हरियाना न्यूज 24 जहां हर खमर बिले सच के साथ हम मौजूद है और अनेच नाइन इस पर किसानों ने जो यूपी के जो किसान है उन्होंने डेरा डाला हुआ है मैंदर सिंग के पुत्र है कभी सक्री हैं बीजी पे सरकार ने कई वारताइं की एक दो तीन चार पांच कहने की वीफल नजर आ रही है सरकार पासा फैकरी है लोल्यूपो द्वेरी है किसानों को पर तो किसान भी करो मिरों के सित्थी में है पीछे हटने वाले नहीं है उदर सरकार की मन्सा भी साफ हो चुकी है किसानों के साथ कि वो भी कहने कि पीछे हटने वाले नहीं है कानून को वापिस किसी सूरुत में नहीं लेने वाले अभी दिखाई नहीं दे रहें लेंगे अब किसान भी पिछे अटने वाले नहीं है अब सरकार दो रहाई पे आ चुकी है अब करे तो क्या करे और जाए तो कहां जाए सरकार कहिने के बान सी कभी आंदोलनों को पुरानी सरकारों ने हमें अकबर अक्सर देखा है कि तोड़ने की कोशिस करती है कि आंदोलनों को लंबा खैस दिया जाता है सरकार के तरफ से वारता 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 तो कहिने के हरास्मेंट हो जाते हैं किसान वारता वारता करके और 10-15 दिन में कहीं दिने कि वह ऐसा लगता है कि किसान आंदुलन दिरे-दिरे कम होता जाता है लेकिन ये किसान आंदुलन कुछ अलग तरीका है अलग तरीका रंग दीख रहा है यू जो दिन बढ़ते जा रहे हैं किसान आंदोलन काफी भव्य होता जा रहा है वारता चली जब तक किसान आंदोलन बहुत चोटा था लेकिन जो ही वारता का दोर खतम हुआ किसान आंदोलन धीरे धीरे बहुत जादा होता जा रहा है पूरे भारत वरस से लोग यहां आने सुरू हो चुके हैं सभी वाडर चील हैं सरकार को कहने की दूभीदा में फसन पड़ेगा अब सरकार क्या स्क्राइब होगा पहले तो मैं जानते हैं राकेश टकेश जी यह सब हर्याणा इनुश टोन्ट पर आपको बहुत बहुत स्वा किसान पिछे नहीं जाएगा कि कहीने कहीं सरकार लग रहा है आपको पुलिस फोरस स्यार प्याइव विए सब कहने के दबाने की कोशिश करें तो दबाओ जब दबाओंगे तो फिर जब आप देते हैं तो किसान इस समय जैसे सरकार कई पीछे अपने कांदूर देंगे अब किसान की क्या सित्य जैसे 15 दें से ज्यादा हो चुके हैं तो कहीने कि आपको नहीं लगता जैसे पीछे किसान हो जाते हैं तो अब कैसी से नालका उने का यह पूरे देश के किसानों का मसला है जिन लोग उन्हें भी किसान संगण बनाएर उनके नाम पे पिछले 20-30 सा आलबाद में वह किसान संगण फिर एक क्यो Corps है सबक को मोटीव है सबकी सोच एक है सब की विचार दारा एक है क slept कोई कड़ी यही है कि सरकार गुचन का क्या काम करेगी पुरुष के किसान अबने मömंत संट मान से भीसмотр दो एक सब पिच्छे नहीं अटागा मोदी जी की सरकार कह रही है मंतरी कह रहे हैं किसान जो कानून अध्यादेश तीन आए कहिने कहीं किसानों का फाइदा पहुचाएंगे आने वाले समय में और वो कहिने के वैक फूट पर थोड़ा सा गए भी हैं उनके मन सा अभी उन्होंने कहा है कि हम आपको लिख्त में दे देंगे आजवासन दे रहे हैं आप यह कानून मन लेकिन किसानों की डिमांडे काफी जैसे नो नो डिमांड हो चुकी हैं इस सिल्चले में क्या करें अगर कानून की जोरत नहीं होती तो वह भी लिखित में बना लगते हैं कानून बनाने का जो होती है हमने बनाने की बात करी बलब किसान के उश्यक्य के नहीं बना नहीं बनेगह मिद्स सरकार कोशन करना यह पीच्छा पनाना ४ह लैंका किसान यह पीचे सकता है छितने किसान रहें कितने किसान की सम्हावना आने वाले हैं और अभी कितने किसान पांच लागके के वी आम इसान अलडकी जितनी अब्णा खेत में काम कर रहा हूं उसकी एक नजर दिल्ली का अंदुरन पर पर एक deeply लड़ाई लड़े जाएगी यह विचार की लड़ाई है विचार सा उत्पन ही और कानून से खतम होगी तो यह वैचारी करांती है वैचारी करांती दुनिया में कभी तबती नहीं वह अपना परिवर्तन करती है सरकार कहीने कि यृटई लोग गोशित्कर कर दो कहने का अगली क्या परानिंगो गादंगो लोग करें है लोगा त A उनिंका हमारे लो को आने सा रोक रहे हैं हमारे लोग को मुकदमे लिखे रहे हैं लोग को जेल में डाला जा रहा है जो भी संगठन इससे पिछे अटागा वह संगठन खतम होगा जो आदमी पिछे अटागा वाद भी खतम होगा तो कोई भी संगठाना पिछे नहीं अटागा ऐसे यह और पूरा एक जुट है सारी जो कोडिनेशन कमेट्रिया वह एक है और जो तैय होता है मोहीं हम ब्यान देते हैं है है तो अब क्या लग रहा है सरकार भी कई की मूर्य नहीं है तो किसान अब क्या कहना एक कशन को घुट है तो मिरे साथ राकेश्टकेत मौई है बारति किसल यूनिगे के बड़े पाददिकारी हैं अध्यक से राश्टिय प्रवक्ता हैं दो टूक सब्दों में बोल रहे हैं किसान पीछे जाने वाला नहीं है एक मीना हो जाओ छे मीना हो जाओ चाहिए बारा मीना निकल जाएं अब यहां से किसान वापीस नहीं जाएगा और किसान एक नजर इस हांदोलन पे है और एक नज कि दुम्हें लगार यह सरकार कहने के विए जात्ती करिए तके सामने बोला है तो मेरे साथ कुछ लोग और भी मौजद हैं तेके साथ के वाद दुवारा लोटता हूं सर राजमुर जी आप भी यहां पर देदिकारी कि शानियों के बहुत बड़े आपने बहुत आंदूलन कि लेकि हैं तो इस अंदूलन को किस नजरीच देख हुं हम लोग बाबा टिकेत के सिपाही है और उनके जमानेसे आंदूलन भाग लेगए ह तो हम लोग को आंदूलन का एक बड़ा अभ्याश है और इस अंदूलन को भी हम एक 88 के आंदूलन की तरह ले रहे हैं उस समय भी एक जनकरांती थी आजभी एक जनकरांती है भी लड़ाई के मूड में है यह समय ते करना सरकार का काम है कि वो किसान को कितने समय तक रोड पर रखना चाहती है कितने समय तक किसान को आंदूलत रखना चाहती है यह अब ते सरकार को करना है किशान तय कर चुका कि हम पूरी तरीकिस लड़ाई को लढ़ाएंगे आंदोलन को पूरी ताकट के साइज लढ़ा जाएगा यान कि मैं कि तय कर लिया ना जुकेंगे और ना रुकेंगे इस कड़्ी on किसान देस में किसान ही जुक जाए गा किसान तब नहीं जुका इस करोणा महां सर्कार को सोचने की यह वो मजबूत तपका है जो किसी महामारी देवियापदा या किसी सरकारों से डड़ने बाला नहीं है हम अपने मकसद को डिश्चित कर चुके हैं और उस मकसद में काम्याब हो करके ही घर जाएंगे अपने वाइट कपड़े डा लखे हैं कुछ नेता और कुछ लोग बोलते हैं यह किसान नहीं है तो आपको क्या लगता है किसान वही माना जाएगा जो बहुत अच्छा प्रश्ण है आपका जो सरकार में बैठी लोग किसान की फोटो देख रहे हैं समझ रहे हैं उनको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा जब बोट मांगने जाते हैं किसान के घर घर दरबाजे दरबाजे तो भैस के गोबर मिट्टी में सना हुए किशान उनको परमात्मा नजर आता उसके पैरों पे गिर पड़ते हैं आज वो किशान दिल्ली की तरब कूच किया है अपने निजी बस्त पहने हुए है किसी पार्टी के द्वारा प्रदत बस्त नहीं है यह बस्त सफेद भी हो सकता है किसान साधा बस्त पहनने बाला है जो जो जराजन तो उसकी अगले ही एक हफ़ते दस दिन में उसकी लुक बदल जाता है और कहीं जीत गया कहीं जीत गया तो उसके परिवार का सिस्टम पलड़ जाता है जिनको सरकार साइकल महिया नहीं होती है वो बड़ी बड़ी गाड़ियों में चलने लगते हैं आज हिंदुस्तान के क किसान को ठकने के लिए बस्त्र पहन के खड़ा है तो सरकार को उसके बस्त्र भी नागावारा गुजर रहे हैं यही तो देश की बिड़ंबना है यहीं हिंदुस्तान की बिड़ंबना है कि पॉल्टिकल लोगों की दोहरी नीती है दोहरे चरत्र है और दोहरी दृष्टी ह चुनाव में वो किसान को आम आदमी को परमात्मा समझता है और पांच सेकंड के भावनात्माग दोहरन के बाद चाहे बेलटर मोहलग वाले चाहे बटन दबबवाले Clone की पांच सेकंड के बार उनका रिभाण souto पसंद नहीं तो मेरे साथ कोड़ी यहां किसान नेता मौड़ों जी आप से जड़ा हम वी एक लिए खासी भीड़ है यूपी के लोगों की यूपी के किसानों की और यहां से जाने वाले नहीं है मेरे साथ मौद है ऐलान कर दिया है लेकिन कई जो नेता हैं पर इंजाम लगा रहे हैं विदेश से फंडिंग हो रही है कहीं कहीं से आ रही है यह किसान नहीं इतना तलाव लच करिए कहने कई बदराम करने की कोशिज कर रहे हैं कि भी जेफिफित क्या क्या रहे हैं इसकी सरकार राज कर रही है कि ब्रक्राइब पकडवारी यह कर रहे हैं जिस पाकिस्तानिये खालिस्तानिये यह त्रहतार है इसका मतलब उस्पर और कुछ नहीं नहीं जानते जो सासन करना अब विवस्ता और जाने देटेरे पर भन्न दई कहां गई विवस्ता उनकी बुखेबल लोगों पो देख किसान को परिसान करना चाहते किसान भूल में नहीं रहे जाएं किसान भाप से लोटागा किसी भी कीबत पर अपने अधिकाल लेने आया है घर से कहके आया है कि में घर जा रहा हूं मेरी जान है रहतेली पर है बहुत कुछ हो घया आप जब लोट हूंगा जब अधिकार मेरे भूली में उससे पहले में नहीं लोटूँ तो युवां मौजूद है आप से बीजानें गी को आप बताएं हैं और जिला देक्स प्रिय तो गाजी पूर बॉडर्डर में मौदूद है पूरी यूपी के किसान और यूवा मेरे साथ उपस देते हैं जिक्या कहेंगे क्या लग रहा है अभी आपके जो किसान आ पहले रहे वह इनका दाव फेल हो गया अभी दो चार दिन पहले इन्हों ने अपने कार करताओं को हमारे बीच में गुसेड के पोश्टर इनोंने लहराएं तमाम ऐसे लोगों के जो इस देश के लिए यह तैसी नहीं है ठीक है हम लोगों ने भी वैसे लोगों को बाहर कि अ लिए जा रही है क्योंकि सरकार की जो आई भी है वो से सूचना यह जरी कि यहां दिन दूगना राच चोगना बीड़ बढ़ती जा रही है यह परिश्टितियां तब है जब सरहदों पर हर जीले के सराथ पर हमारे किसानों को रोका जा रहा ट्रेक्टर ट्रॉलियों में उ हम नौजवानों के रहते हुए और पिता तुल्य हमारे मार्ग दर्सक बुजूर्ग हैं इनके रहते हुए सरकाप के मनसूबे को हम लोग कामियाब नहीं होने देंगे और जी जान लगा करके लड़ेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि हमें यहां से वापस जाने के बाद वैसे लेकर अक्सरों होता है इस समय सरकार के तरफ से तो आपका क्या रिक्स नुए हब यह चाहरे हैं जैसे प्रदाण मंत्री जी कह रहे थे के सटौर बनेंगे वह पूछना चाहता हूँ सरकारो स्टोरी हो वह सरकार के बनेंगे यह हमारे हमारा जो प्राइवेट हाई लेविल वाले उद्योगपती बनाएंगे और हमारे से कम से कम रेट में वो खरीद देगा हमारा तो एक है कि जब हमारे लिए तीनों कानून बनाए ना तो हमारा कानून बन चाहिए हमें जो हमारा हक है स्वामिनाथन ने काया 10 रुपे लगेंगे तो 15 रुपे उनको मिलने चाहिए हमारी लड़ाई इस पे है और सरकार ने कानून किसके लिए बना दिये प्राइवेट के बंडारन खोल दिया बंडारन में कहा दिया एक लाग टन खरीद के पांच रुपे में दस रुपे में तो 50 रुपे में बेच यह सर्टीफिकर दे दिया आप 50 रुपे पर पावर बिजली था हमारा आज 2500 रुपे पर पावर बिजली है दस पावर मिनिमम कर दिया और 2013 में 53-52 रूपे डीजल ताज 80 रूपे हो गया और उपर बैठे कह रहे हैं आए दूगनी करेंगे हमारे बिजली डीजल तो बढ़ दे दोस गुना हम यह है कि कानून हमारा MSP पे चाहिए कि चलो प्राइवेट को दे दो हमें कोई नहीं है इसे कोई मतलब नहीं लेकिन हमारा हमारा उस रेट से कम वो कोई भी प्राइवेट वाला आदमी कोई भी जाएगा वो खरी देगा नहीं इस पे कानून चाहिए कानून हमने नहीं मांगे ते तीनों बिलकुल यह हमारे अध्यक जी है परदेश अध्यक्स है यह इसे पूछ लो किसी नहीं कानून नहीं मांगा और हम यहीं चाहते हैं कि जब तक MSP पे सरकार अब लिखित गारेंटी देने लगी ना पहले तो वर्बली कह रही थी ना हमें कानून चाहिए यह और जब तक यह कानून नहीं हटेगा हम इन सब के नेतरतों में यहां से जाएंगे नहीं जी अगर सरकार आपके पास अभी क अब ही बड़ी हुई है तो सरकार को मैसेज है मेरी तरफ से किसान अडियल है किसान अडियल नहीं सरकार है अगर सरकार हमारे पाट एक्सर्क्राइब तरीके से लोग जए लेंगे पीड दिखा के भागने वाले समधाय में से हम लोग नहीं है और अगर सरकार एक्सल में ही आ जाएगी तो सरकार को देश की 130 क्रोन जंता गोली मारना पड़ेगा मेरे समस्थ इतनी गोली सरकार के भंडार में होगा नहीं तो यहां से जाने के लिए कोई नहीं आया है कि भारती किसानियों कि जोर्ज रम की टकर से संगर्ष हमारा नारा है जै जवान जैखिसान बापा यूपी से आये हैं तके साब भी आपने देखेंगे में साथ रहा हूं तो उसमें और इसमें आंदुलिन में क्या प्रक्स देखिए उस टांपर सीधे दादे लोग थे अब चालवाज होगे कोई फरक नहीं लेकिन युवा युवा हमारी पीड़ी है हम से जादे जानती है अब युवा इस देश का कड़धार है यह हम तो बरदास कर ले बज़रो लो मोदी की नीधराम हो जाएगी हम तो यह कह रहें भाई से बापिस करो और तुरन तुम्हारे प छालीस आदम हमारे बलायो सुरो अरे बहुत चालीस आदम तुम बैठे जाओ और डिवेठ हो जाए उसे करो नहीं यह किसां तुम्हारे डंडे से करादेगा तो बोचती है हमें कुर्षी पर बैठाल सकते हमीं तुम्हें उतार सकते हैं किसां एक बात वां शोले सत्र जिन हो गए सदी में ठंड पड़ रही है आज बार सोर है कोई बात रहें बच्रका बना हुआ कि सामता है अले जब ठंड में पानी लगाता है तो यह पजमियां ऊपर कर दो भीतर भीतर चोपी देतों है ठंड में और जाएगी वहां जो खेत में एक बाद करके तका दे साहद पर ह कर रहे हैं में भी सेने को अरे ये दोनों किसानों और जवानगी एसी कम तैसी कर रहे हो तोवारा कर नहीं रहेगा कहीं ठिकाना रही यहां आप तो लो है मीडिया आओ आप 90 साल के होगे मेरी 46 46 वरस और 17 दिन से यहां बैटे हो ना पीछे जुकेंगे ना पीछे ऑजाए उना तो वाने कुछ नहीं जबाऊंगा मैं सील हो गया ओका बच्चा नहीं सीड होगा हमारा हम भुज्रक है तब आगे सीना करेंगे फहुरादी इस दिश्ट की बज्रक एक एक क्रोड मर जाएंगी ना तो एक करोड बच्चे ले लेंगे में को जेच वह जबाब द पानी ठंड में तोने हैं आप सुगेस तुमने घोलियां तुमने अरे जुर्मियों अन्यदाता आ रहा था तुमारी बात सुनते बाई क्या है यह मामला यह नहीं चलेगा जितना समय लगाएगा उतना ही अक्रोष किसान पर है जनांदोलन बन गया है जनांदोलन इसको कोई सब्सक्राइब कर दिया है कि अभी थोड़ा थोड़ा कम में रहो यहां बेवस्ता खराब हो जाएगी लेशन में साप नहीं कर सकते हैं गंद की आ रही है हमारे लोग मर जाएंगे अबाई सुरक्ष इसने से हम काम करें लेंगे सो मर्द बहुत हैं और लाखों हीजडों की जरूत नहीं है हकी किसान यूनियान जै किसान जै किसान आने सनाइन और गाजीपूर बोडर पे मौझूद हैं और हमार साथ यहां तमाम किसान उपस्तित हैं यूपी बोडर पे पंजाब के आए हुए उत्राखन के और यूपी के तो इन यह भी पीछे हटने वाले नहीं ह है किसी पार्टी में बरॉसा नहीं करते कोई नाग नाच नाथ है तो कोई सापना थै किसान एक मुस्त है और एक मुस्त रहेगा और सरकाय चाहे कुछी भी करें यहां मैं छै मिने से six पड़े हम पीच्छे अड़ने के मूड़ में नहीं है हां जी आप बताओ यह किसान का जो बिल जो है एक एक जम के थोप दिया आप मुझे बताओ मैं मद्धे परदेश से बद्धे परदेश से हूँ जिला च्छतरपूर वहां कि आप तैसिल में जाके देखकर क्या पूरी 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 सो परसंट भष्टा चारी बिना पैसे दिये काम चलता नहीं किसान अगर कोई कैदला अपनी जमीन अपाल लो तो किसान डर के वारे पहले कपने लग जाता है किसी का फैसला होना होगा और होना होगा दो चार महिने में यह जान मुझके देड़ देड़ सब्सक्राइब करोड़ों रुपे दान करते हैं किसानों के लिए 6,00,000,000 अब किसानों को आदी सब्सक्राइब हो ना ताकि किसान जो मसीन लागर क्या अपने खेती वाड़ी करें खेत दिल्ली क्यों आए कमाने के लिए और दूसरी बात ही है कि अगर किसान भाईयों को कुछ बास समझ में नहीं आ रही तो मोधी जी आप आप देखे हैं हर्याना दूसरी आप देखे हरे हरे हर यहां हर खमर बिले सच के साथ झाल झाल